करेंगे इसमें सबसे पहले मैं आप लोगों को समझाओंगा वट इस रेशनल नंबर कोई भी नंबर है वो ब्यू भाई क्योव में लिखक जाते हैं और कोई भी नंबर उठाए कren जीजिए यहांपर लेते हैं यहांपर मैं डियनेशन कर समझ म heaven मैं लोट कोई भी नंबर है one one form लेख सकता हूं one up on one three three call stuffthree upon one को नंब लेले हैं फ्रेक्शंक तो पहली अपन नोती या सही 5 पॉन 6 ले लो चाहे माइनस 7 अपॉन 10 ले लो अब आप लोगों पता ही लग गया रैशनल होई रैशनल गया थे मानलों रूट 2 है तो रूट 2 को लिख सकता हूं रूट 2 अपॉन 1 तो denominator में तो 1 लगाई सकते हैं तो मानलों decimal आ जाता है चलो 0.5 तो इसे लिख सकता हूं 5 अपॉन 10 इसका मतलब दुनिया का कोई भी नंबर हो उसे हम फ्रेक्शन में पी बाई के ओ फॉर्म में लिख सकते हैं उसे हम पी बाई के ओ फॉर्म में लिख सकते हैं क्लियर उसे हम पी बाई के ओ फॉर्म में जहां पे P किसे ब्लाउंब का एक गन्ड इंब्लेक्टर और Q किसा वैल्ट को रिप्रेसेंट करा है डीनॉमीनेटर अब करता है डैफिनेश्य राचनल नंबर अक्छली होता रहा है Ration number will be donated or represented in a P by Q form, where Q is not equal to 0, Q की value 0 नहीं होनी चाहिए, क्यों की value नहीं होनी चाहिए, क्यों की value नहीं होनी चाहिए, क्यों की value नहीं होनी चाहिए, क्यों की अगर कोई भी number एक चीज़ आ रखना है, any number, any number divided by 0, किसी भी number को अगर 0 से divide करोगे, वो क्या बन जाते है, infinity Any number divided by 0 is infinity, and infinity is not a rational, because it cannot be defined, infinity कहां पे खातम होगा, नहीं पाता, because it cannot be defined इसलिए rational number की condition होती है, p by q form में होना चाहिए, where q is not equal to 0, and p and q are integers, p and q integers होंगे, p and q integers, यह तो rational की होगी, अब rational देखो कोई भी हो सकते है, जैसे यह 0.5 rational number है, 5 upon 10 rational number है, और देखो, 5 upon 10 को मैं 1 upon 2 लिख सकता हूँ, 5 upon 10 को 1 upon 2 लिख सकता हूँ, cut कर लेता है, 5 से cut होगे, यह 2 होगे, इसका अतलब 5 upon 10, और 1 upon 2, दोनों same है, दोनों की value same है, cut करके 1 upon 2 ही आएगा, जब किसी rational number को cut करके, उसकी lowest form में convert कर देते है, जब किसी rational number को cut करके, उसकी lowest form में convert कर देते है, मालों यहाँ पर मैं कोई और example ले लेता हूँ, हम example ले लेते हैं, 15 upon 12, यह rational number है, देखो, तो पी बाई के वो फॉम में क्यों नोट इक्वल टू जीरो है 12 वास की जगा और पी एंड के वो दोनों इंटीजर है 15 भी इंटीजर है 12 भी इंटीजर है तो इसका पर तीनों के तीनों कंडिशन अप्लाई होगी ये रैशनल नमबर हुआ कट करके 3 से कट होगा 5, 3 से कट होगा 4 तो ये lowest form में कंवर्ट होगे 5 by 4 किसी रैशनल नमबर को जब उसकी lowest form में कंवर्ट कर देते हैं तो lowest form में कंवर्ट करने के बाद उसे बहुत है standard standard form of rational number standard form of rational number किसी रैशनल नमबर को उसकी lowest form में कंवर्ट करने के बाद उसे बहुत है standard form of rational number ये अब हम question करेंगे ncrt exercise 1.1 question number 1 is 0 a rational number is 0 a rational number क्या 0 एक rational number है yes 0 is a rational number rational number क्या थी ये ही अपलाई होनी चाहिए तब वो rational number होगा अब देखो 0 को में क्या लिख सकता हूं 0 को 0 upon 1 लिख सकता हूं 0 upon 2 भी लिख सकता हूं 0 upon minus 3 भी लिख सकता हूं अब देखो p by q form में है हर एक number p by q form में है where q is not equal to 0 q की value 0 है denominator 0 है नहीं है not equal to 0 हुआ and p and q are integers p की value 0 integer है 1 b integer है 0 b integer है 2 b integer है 0 b integer है minus 3 b integer है इसका थी तीनों की तीनों conditions इस पर अपलाई हो रही है तीनों condition कौन कौन सी है क्या p by q form में है second condition क्या है क्या denominator not equal to 0 है तीनों का not equal to 0 है third condition क्या है क्या p and q p and q integers है 0 b integer 0 b 0 b 1 b 2 b और minus 3 b तीनों की तीनों conditions अपलाई होगी अगर तीनों की तीनों conditions अपलाई होगी hence 0 is a rational number hence 0 is a rational number यथा question number 1 अब हम करेंगे question number 2 find 6 rational numbers between 3 and 4 find 6 rational numbers between 3 and 4 find 6 rational numbers between 3 and 4 रेको भी से कैसे सोग सरसे फिर हम क्या करेंगे 3 upon 4 है इसे 3 upon 1 and 4 upon 1 में लिखने में इसमें 2 तरह के question आते हैं बच्चों याद रखना है इसमें 2 तरह के question आते है find the 6 rational number ऐसा करके rational number find out करने वाले में 2 तरह के question आते है एक question वह होता है जिसमें denominator denominator same second वह होता है जिसमें denominator same now denominator not same तो दो तरह के question आते हैं अब देखो यहाँ पर 3 और 4 गेवन था मैंने नीचे 1 और 1 लगा है तो denominator same हो गया ठीक है अब इससे कैसे solve करने है इसके बाद इसमें n प्लस 1 रूल लगते है इसमें n प्लस 1 n प्लस 1 n क्या है इसमें उच्छा n की value है वो rational numbers जितने हमने find out करने है इसमें n की value क्या है वो rational number जितने हमने find out करने है कितने rational number find out करने को कहा है 6 तो n की value क्या है हुई 6 तो 6 प्लस 1 6 प्लस 1 n की जगा उसकी value पुट कर दी तो कितना हो 7 जितने इंडिरेक्टल यह कह सकते है जितने rational number हमने find out करने है उसकी वो क्या थी n की value plus 1 हमेशा उसमें एक हैज करने है उसके बाद जितना नंबर बन गया 7 उससे numerator और denominator दोनों को multiply करते है उससे numerator और denominator दोनों को multiply यह बन जाएगा यहां पर क्या लिए है बिट्वीन का मतलब होते है दो नंबर इसके बीच वाली वेल्यूस इसका मतलब जो उसकी जो side वाली values है वो include नहीं करना है ना तो उसका starting point include करना है ना ending point include करना है between दो words होते है from number start from this to this from or to from or to जब होते है तो उसके ending और starting दोनों values क्या होते है include होते हैं अगर मैं लिख देता है find the six ratio numbers from three to four three और four के बीच में three से start होके four तक जितने भी six ratio numbers लिखे जाए थी से start होके four तक कोई भी six ratio numbers लिखे जाए तो three और four में include करता है 2107 21 upon 7 28 upon 7 को include करता है यहाँ पर क्या है between between का मतलब होते हैं इन दोनों numbers के बीच वाली values लिखनी है तो इन दोनों को include नहीं करना तो इसका मतलब हैं के बीच कौन कौन से values होंगे 21 से लेके 28 तक 22 upon 7 23 upon 7 24 upon 7 25 upon 7 26 upon 7 27 upon 7 लिखते हैं नेक्स कॉच्चन देखते हैं नेक्स कॉच्चन भी इसके जैसे ही है कि फाइंड फाइब रैशनल नंबर्स फाइब फाइब रैशनल नंबर्स लिखेंगे तो बेट्वेइन कि थी बाइफ एंड फॉर बाइफ देखो बिट्वीन है इंक्लिवन गता यही रूल लगे का उपर वाला सबसे पहले क्या है हम कॉस्चन को लिखेंगे तो सबसे पहले इंक डिनोमिनेटर सेम है देखो अगर डिनोमिनेटर ना कुछ नहीं करना हमें एल सेम लेकर पहले डिनोमिनेटर सेम बनाने का था ना दो तरा के कुछ हो था एक सेम डिनोमिनेटर एक डिनोमिनेटर अलग हो अगर मालो डिनोमिनेटर अलग आ जाए कुछ नहीं करना तुम लोगों ने सिंपल एल सेम लेकर उसका डिनोमिनेटर सेम यहां पर कितने numbers find out करने है 5 तो n की value क्या होगी 5 तो यहां देगा 5 plus 1 equals to 6 तो अब हम क्या कहेंगे 6 से numerator और denominator दोनों को multiply कर लेंगे ज़रूरी नहीं है बच्छो 6 से ही करना एक चीज और बता देता हूं यह तो ncrt ऐसे rule लिखे हुए ncrt के according यह n plus 1 रूल लगता है ठीक है ज़रूरी नहीं होता कि 6 से ही करना है एक number जाधा से ही करना है 5 से बड़ा कोई भी number ले लो जितने number find out करने है न उससे बड़े किसी भ कर दो चाहिए 100 से कर दो चाहिए 99 से कर दो चाहिए 78 से पर 0,1,2,3,4,5 इन से नहीं करोगे उपर नीचे multiply करना हूं नियुम्रेटर और डिनॉम्रेटर से जो multiply करना है जैसे यहां पर 6 से multiply किये उपर नीचे 5 से जितने इन रैश्यों नंबर हमने find out करने है उससे बड़ा कि अंसर को छोड़ा जाता है पर वो भी ठीक था अंसर वो भी गलत नहीं होता ठीक है तब यह कितना बनेगा 18 upon 30 and 24 upon 30 अब रैश्यों नंबर कौन कौन से हुई कितने 5 लिखने 18 18 तो लिखा नहीं जाएगा क्योंकि word क्या है यहां पर between तो शुब कहां से करेंगे 19 upon 30 20 upon 30 21 upon 30 22 upon 30 23 upon 30 आगे पांच एक दो तीन चार पांच क्लियर अब एक तो एक्जाम्पल्स बहु उठाते हैं जिसमें डिनोमिनेटर सेम नाउ तो इसलिए इसे लिए को जाते हैं पांच में सेलिएॉव और कर दोटकित तो नेषर के शीमिनेटर सेमस्टेज बूसे प्रत κलिए क्यां सुझब और कॉश्टर है झाल झाल हुँआ कोशन फाइंड 11 रैशनल नंबर्स बेट्वेन टू बाइ थ्री एंड फॉर बाइ फाइंड और देखो यहां पे डेनॉमिनेटर सेम नहीं है तो हमने क्या करने सबसे पहले हमारा काम होगा इनके डिनॉमिनेटर सेम नहीं है जैसे 2 अपॉन 3 एंड 4 अपॉन 5 डिनॉमिनेटर कैसे होंगे यह से लेंगे व्याइस से 3 और 5 इनके लेंगे यह तो मुझबनी भी निकाल सकते होंगे 3 और 5 दोनों लग लग नमबर है तो इनके लसें 15 है 5 3 10 12 15 एक चीज़ यार है लेने के बाद अगर डिनॉमिनेटर सेम नहीं हो एक बाई चेक कर ले कई बाई क्या आता है जितने नंबर्स तुम लोगों को रैशन नंबर्स चाहिए ना वो इनहीं के बीच मिल जाते हैं कई बाई ऐसा कोश्चन आ जाता है कि इसके बीच में नंबर्स मिल जाते हैं उसकी भी एक एक एग्जेंपल करवा तुमा अब देखो यहां पर सिर्फ तुम्हें 11 बाई 15 मिल रहे है 10 नोट वाल के बीच में 11 आते है 11 अपॉन 15 मिल पहे है हमें सीधा ही लेग देता कि 11 अपॉन 15 इस वान राशन नंबर बेट्विन दिस एंडर्स यह चीज़ कह रहता है पर हमें यहां पर कितने निकालने 11 नंबर 11 इनके बीच में अभी नहीं मिल रहे हैं तो हमें प्रसीजर लगाना पड़ेगा n प्लस वन रूल n प्लस वन रूल इसलिए करता हूं करता हूं यह NCRT रूल है यह बॉर्ड रूल है बॉर्ड रूल के कोडिंग एंड प्लस वन रूल ही चलता है ठीक है मिल्टिप्लाइ किसी से भी कर सकता हूं वह गलत नहीं है पर NCRT एंड प्लस वन का रूल ही अप्लाइगा तो एंड क्या होगे जितने 11 है 11 प्लस वन डैट इस ट्वेल अफ ट्वेलव से उपनीचा मिल्टिप्लाइ करेंगे 10 अपॉन 15 इंटू 12 अपॉन 12 एंड 12 अपॉन 15 इंटू 12 अपॉन 12 यह बन गया हमारा 120 अपॉन 15 इंटू अपॉन 144 अपॉन 180 कितने 11 लिखने है नबर देखो 120 से लिखे 144 इसली तुम लोगों को 11 नमबर मिल जाएंगे विच विच में से लिखे तो 121 अपॉन 80 123 अपॉन 80 125 अपॉन 180 127 अपॉन 180 130 अपॉन 180 131 अपॉन 180 135 अपॉन 180 137 अपॉन 180 143 अपॉन 180 144 नहीं लिखना क्योंकि 144 यह दोनों इंक्लिउड नहीं काने इंके बीच के लिखने कितने होगे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नू नो होगे दो रह गे तो कोई भी उठालो बीच में जो रह गया तो वो लिखलो 122 अपॉन 180 यहां से 128 रह गया वो लिखलो 128 अपॉन 180 हैंस इस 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 आर 11 राशन नंबर्स एर 11 राशन नंबर्स ब्टिन 2 x 3 एर 4 x 5 अब एक ऐसे एक्जम्बल करते है जिसमें मालो इसी के रिलेटेड जो चुछ मैंने यहाँ पर समझाई कि यहाँ पर समझाई थी कि कई बही नंबर यहीं पर मिल जाता है इसे मिलने के बाद अрахद कि फाइजए तो रैश्नल्बिट्विंद कर त्च पर मिलेट यहाँ अ लिगा वर्याशं 30 था आज़ नंबर रेट्विंध मींचकों कि बहीं रेलरिंघ और बाज दुल्ल और 10 आएगा तो इसे 5 से multiply करना पड़ेगा इसे 2 से यह बन गया 5 upon 10 यह बन गया 2 upon 10 अब देखो कितने नंबस find out करने थे 2 rational numbers 2 rational number का ध्यान से देखा जाए 2 upon 10 और 5 upon 10 के बीच में 3 नंबर भी आता है 4 नंबर भी आता है तो दो नंबर मिलके पहले ही बीच में 2 upon 10 और 5 upon 10 के बीच में 3 upon 10 और 4 upon 10 दो नंबर पहले ही मिलगे दो ही हमें find out करने थे तो आगर solve करने के जरूरत क्या है यहाँ पर हमें 2 नंबर मिलगे तो सीथा लिख दो 3 upon 10 and 4 upon 10 are two rational numbers आगे परसिजर तब लगाने अगर यहाँ पर पूछा उता टू rational numbers clear तो यहां पर उच्छे तुम लोगों की 1.1 exercise खतम होती है next वीडियो में हम शुरू करेंगे 1.2 exercise पहले concept अहर बार कितना पहले concept उसे related questions clear